नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत। आज आपका भाई नवीन चंदेलिया आज एक खास विषय के साथ वापस लौटा है, जो कि विषय मैं आपके समक्ष पहले ही रख चुका हूँ कि एक राजनीतिक विचारधारा क्या होती है और राजनीतिक विचारधारा का क्या क्या इस्तेमाल हम सब कर सकते हैं। दोस्तों, आपको पता ही है कि एक लोभ लालच की राजनीति हमारे देश के अंदर जो है उत्पन्न हो चुकी है। आ, कुछ व्यक्ति हैं जो राजनीति का दुरुपयोग तो कर रही हैं और लगातार वह राजनीति का दुरुपयोग कर रहे हैं और इस विषय को जो है अशुद्ध करने का जो काम है वह लोग कर रहे हैं। लेकिन इसके समक्ष एक विचारधारा यह है कि राजनीति की कि राजनीति जो है राष्ट्र हित में काम करने वाले करने वाला एक विषय है। लेकिन इस विषय को जो है गुमराह कराया जा रहा है और इस विषय को ख़राब किया जा रहा है, इस विषय को बदनाम किया जा रहा है। और हमारे देश की राजनीति एक एक ऐसी राजनीति है, एक ऐसी लोकतांत्रिक व्यवस्था है जो किसी दूसरे देश में मुश्किल से ही मिलती है। क्योंकि हमारे देश का जो लोकतंत्र है वो सभी दूसरे देशों में लोकतंत्र में काफ़ी अंतर है। अगर मैं बात करूँ उत्तर कोरिया की, वहाँ पे खाली एक ही पॉलिटिकल पार्टी है जिसका जो सत्ता में बनी रहती है। और वो जो पॉलिटिकल पार्टी है और वहाँ का, वहाँ की जो राजनीतिक व्यवस्था है वो एक एक दलीय व्यवस्था है, जिसे हम बोलते हैं एक दलीय व्यवस्था, जो कि उत्तर कोरिया के अंतर्गत ये पार्टी है, जिसका नाम है उत्तर कोरिया ऑफ वर्कर्स पार्टी, जो कि एक एक ऐसा ही वहाँ पे लोकतंत्र की विचारधारा रखने वाले लोग नहीं हैं और वहाँ पे एक दलीय व्यवस्था है और वहाँ पे जो है तानाशाही होती है। तो हम ऐसे देश में नहीं रहते हैं, हम ऐसे देश में रहते हैं जहाँ पे सभी को समानता, आदर, सभी को लोकतंत्र की विचारधारा के साथ जोड़ा गया है और सभी को सभी समान अधिकार मिले हुए हैं। लेकिन उस देश में ऐसा नहीं है। लेकिन हमारे देश की राजनीति को तबाह किया जा रहा है, हमारे देश की राजनीति को ख़राब किया जा रहा है, हमारे देश की राजनीति को बदनाम किया जा रहा है। ऐसे लोग हैं जो राजनीति का दुरुपयोग करना चाहते हैं और कुछ लोग ऐसे हैं जो राजनीतिक सत्ता में आना चाहते हैं, बाहुबल के दम पे आना चाहते हैं और राजनीति का दुरुपयोग करना चाहते हैं और राजनीति को ख़राब करना चाहते हैं, राजनीति के विषय, राज, इस राजनीतिक विषय को जो शुद्ध विषय है इस विषय को बदनाम करना चाहते हैं, क्योंकि हमें राजनीति का शुद्धिकरण करना पड़ेगा। ऐसे लोग, ऐसे साइड इफेक्ट हमारी राजनीति के अंदर रोज़ाना देखने को मिल रहे हैं और हमारे देश की जो अर्थव्यवस्था है उस अर्थव्यवस्था को ख़राब करने का काम किया जा रहा है और इसके अलावा राजनीति को बदनाम किया जा रहा है, क्योंकि राजनीति हमारे देश की एक व्यवस्था है और हर देश में इस राजनीतिक इस विषय को जो है जाना जाता है देश को चलाने के लिए। दोस्तों, लेकिन कुछ गलत लोग इस राजनीतिक सत्ता में आके इस राज, इस लोकतांत्रिक जो हमारा भारत एक प्यारा लोकतंत्र है, इस लोकतांत्रिक विचारधारा में आकर हमारे देश की व्यवस्थाओं के साथ खिलवाड़ करना चाहता है, जो कि हम सभी लोग एक जैसा कि मैं बताना चाहूँगा, हमारे जितने भी सभी लोग, हमारे जो नागरिक हैं, सभी लोग जो हैं एक अच्छी विचारधारा रखने वाले लोग हैं और वह चाहते हैं कि हमारे देश की राजनीति को, के ऊपर कोई आँच ना आए। क्योंकि हर व्यक्ति अगर लोभ लालच से ही राजनीति करेगा तो हमारा जो लोकतंत्र, लोकतांत्रिक व्यवहार है या लोकतांत्रिक विचारधारा है, वह खतरे में आ जाएगी। तो हमें इस लोकतांत्रिक विचारधारा को बचाना पड़ेगा और ऐसे लोगों से राजनीति को दूर रखना पड़ेगा जो अपने स्वार्थ के लिए, अपने फ़ायदे के लिए, अपने एडवांटेज के लिए सत्ता में आ, सत्ता में आते हैं। और ऐसे लोगों को आइडेंटिफाइड करना पड़ेगा कि ये लोग कौन है और राजनीति को बदनाम क्यों करना चाहते हैं। क्योंकि राजनीति तो वो वह विचारधारा है जिससे सभी पूरे देश को चलाया जाता है और सभी नागरिकों की समस्याओं का हल हल किया जाता है, सभी सारी सभी समस्याओं का निवारण इस राजनीति के विषय के अंदर किया जाता है। क्योंकि ये विषय एक सामाजिक और राजनीतिक, आर्थिक हर तरह का एक विषय का जो हल है वो राजनीति के अंदर ही मिलता है। चाहे हम आर्थिक स्थिति की बात करें, चाहे हम सामाजिक स्थिति की बात करें, सभी का हल जो मिलता है वो राजनीतिक विचारधारा के अंतर्गत ही मिलता है। लेकिन अगर बाहुबल के दम पे कुछ लोग राजनीति की सत्ता को पा लेते हैं तो वह जो, वह लोग जो है राजनीति के अंदर आने के बाद वह राजनीति का दुरुपयोग करेंगे। कोशिश उनकी रहती कि वह लोग जो है, वैसे तो उन लोगों की जो आर्थिक स्थिति है वो लोग ठीक है, आर्थिक स्थिति ठीक होने के बाद बावजूद भी वह लोग राजनीति में आते हैं और उसके बाद राजनीतिक सत्ता को बनाए रखने का कार्य वह करते हैं ताकि उनको कोई सत्ता से बाहर ना निकाल पाए। तो यही हमारे देश के अंदर जो है राजनीतिक विचारधारा चल रही है और इस राजनीति का जो एक महत्वपूर्ण विषय है, जो हमारे जीवन का एक एक ऐसा अंग है जिससे हम कभी मुकर नहीं सकते। और ये विषय बहुत ही सभी लोगों के लिए, हमारी सभी जनता के लिए, सभी नागरिकों के लिए ये विषय बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और लेकिन बुरा तब लगता है जब कुछ लोग इस राजनीति को अशुद्ध करने का काम करते हैं, इस राजनीति को बदनाम करने का काम करते हैं, क्योंकि ये विषय सभी लोगों के लिए है और इस विषय का इस्तेमाल हमें अच्छे कामों के लिए करना चाहिए, राष्ट्र हित में करना चाहिए, लोक नीतियों को बनाने के लिए करना चाहिए, क्योंकि जब तक हमारे देश में अच्छी लोक नीतियाँ बनेगी तभी हमारे देश का जो है सुधार होगा और हमारे देश के लोगों को सभी तरह के अच्छे फ़ायदे उनको मिल सकेंगे। लेकिन कुछ लोग जो राजनीति को अशुद्ध करना चाहते हैं, राजनीतिक सत्ता प्राप्त करना चाहते हैं, उनका सिर्फ जो फोकस है, उनका फोकस यही है कि राजनीतिक जल्द से जल्द राजनीतिक सत्ता में आए और राजनीति का दुरुपयोग करें। जब राजनीतिक सत्ता में आएँगे तो वह लोग काम नहीं, काम की विचारधारा को छोड़कर वह दूसरे मुद्दों को में आपको बरगलाने का काम करेंगे। और शुरू से ही हमारे देश के अंदर ऐसे ही नेता, ऐसे ही लोग, ऐसे ही पॉलिटिशियन लाए हैं जिन्होंने काम के मुद्दों को छोड़कर आपको बरगलाने का काम किया है, धरना प्रदर्शन की राजनीति का काम किया है, आंदोलनों का काम किया है, लेकिन देश की जो गरीबी है उसके लिए उन्होंने आज तक काम नहीं किया। कहने का तात्पर्य यह है कि अमीर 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 और अमीर होता जा रहा है और गरीब और गरीब होता जा रहा है। ये कैसी व्यवस्था है? और ऐसी सरकारें हैं जो जानबूझकर गरीब को गरीब बनाने की जो नीतियाँ हैं वो लागू करती है ताकि गरीब गरीब ही रहे।
तो हमें ऐसी लोक नीतियों को बदलना पड़ेगा और हमें अपने देश को जो है तरक्की पे हम तभी ले जा सकते हैं जब तक हम अपनी राजनीति का शुद्धिकरण नहीं करेंगे, जब तक हम अपनी राजनीति को सुधारेंगे नहीं। क्योंकि कुछ लोग ऐसे साइड इफ़ेक्ट हमारी राजनीति के अंदर आ चुके हैं जो सिर्फ़ उनको सत्ता से ही मतलब है मतलब है, उनकी आर्थिक स्थिति पहले से ही मज़बूत है और वो बाहुबल के दम पे अब राजनीतिक सत्ता प्राप्त करना चाहते हैं और हमें ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा जो लोग सेवा करने का भाव प्रकट करते हैं, लेकिन उनके मन में सेवा भाव नहीं होता, राष्ट्रीय हित से हाथ, राष्ट्रीय हित की बात करते हैं, लेकिन राष्ट्रीय हित के बारे में उनका कोई मत नहीं होता है, न राष्ट्रीय हित के बारे में वो बात करते हैं, न राष्ट्रीय हित की विचारधारा वह लोग रखते हैं। बस वह लोग जो है एक तरह से लोगों को गुमराह करने का काम करते हैं और लोगों को बरगलाने का काम करते हैं और एक नाटकीय रूपांतरण दूसरों के सामने करने का काम करते हैं। राष्ट्रीय हित की विचारधारा वह उस लोगों, उन लोगों में विचारधारा होती है जो व्यक्ति जो व्यक्ति काम करने की विचारधारा से काम करता है, जनता की सेवा करता है, चाहे सत्ता में रह के, चाहे सत्ता के बिना भी वह लोग काम कर सकते हैं और जन सेवा सभी का अधिकार है, कोई भी व्यक्ति जन सेवा कर सकता है। बस ज़रूरी ये होता है कि वह व्यक्ति सच्चे मन से कर रहा है नहीं कर रहा, क्योंकि कुछ लोग राष्ट्रीय हित की तो बात उन्हें नहीं पता, लेकिन वह लोग जो है सत्ता में आने की कोशिश प्रक्रिया में लगे हुए हैं और वह सोचते हैं कि सत्ता में जब आएँगे तो हम और अमीर से अमीर होने की प्रक्रिया में लग जाएँगे, क्योंकि जो व्यक्ति गरीबों की बात करता है वही लोग, वही व्यक्ति जो है पहले अमीर होने की कोशिश करता है। तो हमारे देश की राजनीति का दुर्भाग्य यही है कि हमारे लोकतंत्र की विचारधारा को जो है तोड़ा जा रहा है, हमारे लोकतंत्र की विचारधारा को कुचला जा रहा है। तो हमें जन आंदोलन इस विचारधारा को एक एक अच्छा जन आंदोलन हमें शुरू करना पड़ेगा, ताकि इन लोगों को, जो लोग साइड इफेक्ट की तरह राजनीति में काम कर रहे हैं और राजनीति को हानि पहुंचाने का काम कर रहे हैं, हमें ऐसे लोगों को राजनीति राजनीति से, राजनीति को जो है प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। क्योंकि ये लोग सिर्फ सत्ता के विषय में ही बात करते हैं और अपनी आर्थिक स्थिति को और ज़्यादा मजबूत करने के लिए राजनीति के अंदर आते हैं और उनका जनसेवा से कोई मतलब नहीं होता है और वह लोगों को गुमराह करने का ही काम करते हैं और लोगों के सामने एक नकाब उन लोगों ने पहन पहन रखा होता है जो राष्ट्रहित की जो वह व्यक्ति तो बात नहीं करेंगे, लेकिन लोगों को और राजनीति को बदनाम करने का काम वह लोग ज़रूर करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। एक लौटेंगे दोबारा एक खास विषय के साथ। जय हिंद, जय भारत।